29 अगस्त साल 1905 को मेजर द्यानचंद का जन्म इलाबाद यानि आज के प्रियागराज में हुआ उनका नाम भारत और विश्व होके के सर्वश्ष्ट खिलाडियों में शुमार है इसी लिए उन्हें होके का जादूगर भी कहा जाता है उन्होंने अपने करियर के शुरुवात ब्रिटिश भारती रेजिमेंटल होकी टीम के साथ शुरू की उनके टीम में रहते हुए भारती होकी टीम ने लगातार तीन बार उलम्पिक सोन पदक जीते इन उलम्पिक्स में वर्ष 1928 का एमस्टर्डम उलम्पिक, 1932 का लोस एंजलीस उलम्पिक और 1936 का बर्लिन उलम्पिक शामिल है होकी के अपने खेल जीवन में ध्यानचन ने अपनी करिश्माई होकी से जर्मन तानाशा हिटलर को ही नहीं बलकि महान क्रिकेटर डॉन ब्रेडमन को भी अपना कायल बना दिया था उनके नाम पर भारत में खेलों में उत्रश्ट प्रदर्शन के लिए ध्यानचन खेल रत्म पुरुसकार दिया जाता है यही नहीं उनके जैनती को भारत में राश्टरी खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है वर्शों 1956 में उन्हें भारत के प्रतिश्ठित नागरिक सम्मान पद्म भोशन से सम्मानित किया गया